नमस्कार, गुड इवनिंग, स्वागत है आप सभी का satyadhi शर्मा परिवार के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। फटाफट से ज्वाइन हो जाइए और लिंक को शेयर कर दीजिए। सभी का स्वागत है। देखिए आज का टॉपिक क्या है, आज का टॉपिक है कुपोषण। कुपोषण से संबंधित हम सारे क्वेश्चन आज लगाएंगे और इसकी थ्योरी भी देखेंगे। पहले देखेंगे कि kuposhan kya hota hai और फिर लास्ट में इसके कुछ एमसीक्यू है वो हम करेंगे, है ना। हाँ, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी को गुड इवनिंग। ठीक है, शुरू करें। हाँ ठीक है, चलिए तो शुरू करते हैं। और पहला आप देखोगे कि पहली स्लाइड में आपको क्या नजर आ रहा है, यहाँ पर कुपोषण की डेफिनेशन है ना। kuposhan kya hota hai यहाँ पर ये बताया है, है ना। देखो यहाँ क्या बोला है इसने कि कुपोषण पोषक तत्वों के सेवन की कमी या अधिकता। क्या कहा मैंने, कमी या अधिकता। हाँ आप सही सुन रहे हैं, कमी से भी कुपोषण होता है, अधिकता से भी कुपोषण होता है। जैसे कि एग्जांपल मैं आपको दूं, मोटा होना, जो आपका मोटापा होता है वो भी कुपोषण का एक उदाहरण हो सकता है। ठीक है, कुछ मिनरल्स की अधिकता या बॉडी में किसी कारण से क्या होता है, मोटापा बढ़ जाता है और वो भी कुपोषण के अंतर्गत आता है, है ना। एकदम फूलने लगती है बॉडी, वो भी इसी के अंतर्गत आता है। तो इसने कहा है कुपोषण या पोषक तत्वों की कमी या अधिकता से आवश्यक पोषक तत्वों में असंतुलन या खराब पोषक उपयोग को संदर्भित करता है। मतलब कुपोषण क्या है, तो सीधा सा लैंग्वेज आप कहोगे पोषक तत्वों की कमी या पोषक तत्वों की अधिकता भी अगर बॉडी में हो जाए तो उसे हम क्या कहते हैं, कुपोषण को वो संदर्भित करता है। ठीक है, या फिर आपने क्या लिया है, या फिर आपने, हाँ, या फिर आपने क्या हुआ है, या फिर आपकी क्या पूछ रहे हो, ठीक है, अभी आगे इसके बारे में सब कंटिन्यू करेंगे, है ना। या तो फिर आपने क्या किया है, कोई जो पोषक तत्व है आपने खराब तरीके से पोषक तत्वों का उपयोग किया है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं हम। ठीक है, अब देखो यहाँ पर क्या आपको दिखेगा, यहाँ पर दिखा है कुपोषण के प्रकार। कुपोषण के कितने प्रकार होते हैं, तो कुपोषण के चार प्रकार होते हैं। मतलब कि आप कुपोषण को कितने प्रकारों में ले सकते हो, तो यहाँ पर चार प्रकारों में आप कुपोषण को ले सकते हो। ठीक है, क्या है पहला, तो पहला है आपका वेस्टिंग, स्टनिंग, क्वाशियोरकर और मेरास्मस। ठीक है, ये आपके आ, हाँ, ये जो आपके चार आपको ये दिख रहे हैं, ये क्या बताते हैं, ये कुपोषण को संदर्भित करते हैं। ठीक है, अब भैया हम देखते हैं सबसे पहले कि जो हमारा कुपोषण है उसमें जो वेस्टिंग है, स्टनिंग है, क्वाशियोरकर, मेरास्मस, ये क्या होता है। हाँ, चार टाइप को लेकर चलते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि वेस्टिंग क्या होती है। क्यूट बेबी, अच्छा ठीक है, चलो सबसे पहले देखते हैं वेस्टिंग का मतलब क्या होता है। देखो व से वेट और व से वेस्टिंग, ठीक है। तो आप देखोगे कि वेस्टिंग का अर्थ क्या होता है, एमपी टेट चाहे कोई भी हो, है ना, अगर आप साइंस के स्टूडेंट हैं, साइंस आपको पढ़ना है तो आप ये टॉपिक पढ़ सकते हैं। कुपोषण जो है आपका न्यूट्रिशन वाले चैप्टर के अंतर्गत ही आता है। क्वाशियोकर, मेरास्मस, जनरली ये बीमारी, ये डिसीज आप लोग पढ़ते हैं, है ना, ये सब आप पढ़ते हैं, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि सबसे पहले वेस्टिंग क्या होती है। ये टर्म है, क्या किसे बोलते हैं? देखो ऊंचाई के अनुसार वजन में कमी, मतलब कि यदि आपके हाइट के अकॉर्डिंग आपका वेट नहीं है, है ना। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी हाइट तो हो जाती है लंबी, लेकिन वो होते कैसे हैं, ऐसे दुबले पतले से होते हैं। हाइट ज्यादा और हाइट के अकॉर्डिंग वेट में कमी क्या कहलाती है, वेस्टिंग कहलाती है, ठीक है, वो वेस्टिंग कहलाती है। सेकंड पॉइंट यदि मैं आपको बताऊं, हाँ वो लकड़ी जैसे दिखते हैं, ठीक है, ये इस इस प्रकार के पीछे से आपको बोन्स वगैरह दिख रही है ना, ये तो ज्यादा कुपोषित है, ठीक है ना। हाँ चलो, हाँ स्वागत है प्रशांत आपका। चलिए वजन, वजन क्या होता है तो देखो नवजात शिशु का प्रतिदिन औसत वजन कितना बढ़ना चाहिए, तो ध्यान रखना ये क्वेश्चन आया हुआ है, 25 से 30 ग्राम बढ़ता है। जो नवजात शिशु होते हैं, है ना, नवजात जो शिशु होते हैं उनका जो वजन होता है वो जनरली कितना बढ़ता है, तो ध्यान रखना उनका वजन जनरली 25 से 30 ग्राम रोज बढ़ता है। और लो भैया टेट वालों, ये आपके टेट का ही क्वेश्चन है, ठीक है, बोलो आप, ठीक है। तो आपसे पूछा जाए कि भैया बच्चे का वजन कितना बढ़ता है, तो लगभग 25 से 30, दोनों में से एक चुनना हो तो क्या चुनोगे फिर आप 30 चुन सकते हो, ठीक है। तो इतना वजन बच्चे का रेगुलर बढ़ता है। जब बच्चा छोटा होता है, जो नवजात होता है, बच्चा जब नवजात होता है तो नवजात जो शिशु होता है उसका वजन जो होता है प्रतिदिन वजन में, वजन में क्या होती है, वृद्धि होती है उसके। और जब वो लगभग क्या हो जाता है, एक साल बाद, एक साल बाद वजन क्या होता है उसका धीमी गति से बढ़ता है, है ना, क्या बढ़ता है, धीमी गति से बढ़ता है, धीमी गति से बढ़ता है, ठीक है। तो वजन कैसा बढ़ता है, धीमी गति से बढ़ता है, ठीक है। उसके बाद यदि आप देखो यहाँ पर कि कारण क्या-क्या हो सकते हैं, ठीक है, कारण क्या-क्या हो सकते हैं ऐसा होने के कारण क्या-क्या हो सकते हैं, तो सबसे पहले हो सकता है गरीब परिवार, ठीक है, गरीब परिवार। गरीब परिवार क्या हो सकता है, देखो मान लो अगर उस व्यक्ति की आय इतनी नहीं है कि वो जो गर्भवती महिला है उसको पूरी तरीके से खाना पीना खिला सके या पोषक तत्व दे सके, तब बच्चे का भी विकास नहीं हो पाएगा। और बच्चा पैदा जब होगा तब क्या होगा, वो कम वजन का बच्चा पैदा होगा। क्या होगा, कम वजन का बच्चा पैदा होगा, ठीक है। हाँ, सेकंड आप देखोगे क्या होना, तो बड़ा परिवार, बड़ा एवं बड़ा एवं निर्धन परिवार, बड़ा एवं निर्धन परिवार, बड़ा एवं निर्धन परिवार से क्या होगा, बड़ा और निर्धन परिवार अगर होगा तो अगर एक व्यक्ति के लिए कुछ खाने की चीज लाई गई है तो उस खाने की चीज को सब में बांटना पड़ता है। क्या होना पड़ता है, सब में बांटना पड़ेगा, सब में क्या करना पड़ेगा, बांटना पड़ेगा, ठीक है। तो जो गरीब बड़ा परिवार है लेकिन गरीब है तो उसमें क्या होगा, गर्भवती के लिए कोई फ्रूट्स भी आएंगे, कुछ खाने के लिए चीजें आएंगी, तो फिर उनको सब में बांटना पड़ेगी वो, है ना। इस कारण से क्या होता है, हाँ इस कारण से क्या होता है कि जो गर्भवती है उसको पूरी तरीके से पोषण ही नहीं मिल पाता, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं इसमें, ठीक है, नेक्स्ट पर चलते हैं आगे। देखो वेस्टिंग के बारे में आगे मैं आपको और बताऊं तो यहाँ पर क्या लिखा है कि जन्म के समय जो बच्चा होता है, जन्म के समय जो बच्चा होता है तो उसका वजन कितना होता है, साढ़े तीन किलो, है ना। कितना, ढाई से साढ़े तीन किलो होता है। ये बात ध्यान रखना। जन्म में जो, जो बच्चे जन्म लेते हैं, होते बच्चे नवजात शिशु, उनका वेट कितना होना चाहिए, साढ़े तीन किलो या फिर ढाई किलो। अगर वो बच्चा ढाई किलो से कम का है तो वो कुपोषित की कैटेगरी में जाएगा, ठीक है। तो आप कहोगे ढाई किलो से, ढाई किलो से कम, ढाई किलो से कम वजन का बच्चा, का बच्चा क्या कहलाता है, कुपोषित कहलाता है। क्या कहलाता है, कुपोषित कहलाता है। अगर बच्चा जो है, बच्चा ढाई किलो से कम है तो फिर आप उसे क्या कहोगे, वो कुपोषित में चला जाएगा, कुपोषित की श्रेणी में। इससे कम नहीं होना चाहिए। तो जब भी आपके आसपास कोई बच्चा जन्म ले या आपके ही रिलेशन में कोई बच्चा जन्म ले तो सबसे पहले आप कभी वेट पूछना उस बच्चे का। आपको लगभग बच्चों के वेट तीन किलो ढाई किलो ही सुनाई देंगे, है ना। अगर बच्चा दो किलो का होता है तो भैया वो कुपोषित जो है वो कुपोषित की कैटेगरी में जाएगा। आपको उसके खान पान को लेकर विशेष ध्यान देना है और वो बच्चा अपने तीन चार साल में लगातार बीमार भी रहेगा, है ना, सूखता जाएगा और सबसे ज्यादा संभावनाएं भी होंगी कि वो बच्चे को बीमारियां घेर ले। तो आप कभी पूछना आसपास कि किसी के वहां कोई बेबी हुआ तो पूछना कितने किलो का हुआ ये, तो बताएंगे आपको कितने किलो का बेबी हुआ, ठीक है। हाँ, ठीक है, उसके बाद देखो यहाँ पे लिखा है छह माह के बच्चे का वजन कितना हो जाना चाहिए, तो छह माह के बच्चे का वजन पांच से सात किलो हो जाना चाहिए। कितना हो जाना चाहिए? पांच से सात किलो, ये सही वजन है बच्चे का। ठीक है, जब बच्चा एक साल का हो तो कितना, साढ़े सात से साढ़े दस किलो तक उसका वजन होना चाहिए। ठीक है, कितना वजन होना चाहिए? साढ़े सात से साढ़े दस किलो का वजन होना चाहिए। पांच माह में वजन जन्म के समय का कितना हो जाता है? दो गुना हो जाता है। आप इस पे स्टार बना लो या इस चीज को नोट डाउन कर लो, है ना। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी बच्चा जन्म लेता है और पांच माह का हो जाता है, ठीक है ना, तो ध्यान रखना कि उसका जो वजन होता है वो पांच माह में जो उसका वजन है वो उसके जन्म के वजन का कितना हो जाएगा? डबल हो जाएगा। अगर वो ढाई किलो का है तो वो पांच किलो का हो जाएगा, वो तीन किलो का है तो वो छह किलो का हो जाएगा। ये मतलब है इसका, ठीक है ना। हाँ हाँ, बहुत पतले होते हैं ऐसे बच्चे, ठीक है। चलिए उसके बाद देखो यहाँ पर ये भी ध्यान रखना कि पहले जन्मदिन पर जब बच्चे का आप जन्मदिन मना रहे हो, मान लो कोई बच्चा एक जनवरी को पैदा हुआ है, एक जनवरी को पैदा हुआ है दो हज़ार इक्कीस में, है ना, और आप एक जनवरी एक जनवरी दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस में उसका जन्म दिवस बना रहे हो, ठीक है, तब उसका वेट कितना हो जाना चाहिए? तब उसका वेट हो जाना चाहिए कितना? तीन गुना, तीन गुना हो जाना चाहिए। कितना हो जाना चाहिए? तीन गुना। लेकिन कब का? उसके जन्म के समय उसका जितना वजन था उसका तीन गुना उसके पहले जन्मदिन पे होना चाहिए, ये बोलने का मतलब है, ठीक है। तो आप इससे क्या अंदाजा लगा रहे हो? आप इससे यह अंदाजा लगाओगे कि यदि बच्चे का वेट इसके अनुसार नहीं है तो उसमें कहीं ना कहीं क्या रह गई है, पोषण की कमी देखी गई है, है ना। कहीं ना कहीं क्या देखी गई है, पोषण की कमी देखी गई है, आपने सही से उसको न्यूट्रिशन नहीं दिया है और कहीं ना कहीं वो क्या है, वो कुपोषित है, ठीक है। मैं अभी इसमें आपको योजनाएं भी बताऊंगी जो पहल भारत सरकार द्वारा की गई थी, एग्जाम की दृष्टि से बहुत जरूरी है, वो आती है, ठीक है। भले ही आप जीएस वगैरह देख लो, जो आपका करंट अफेयर वगैरह में भी पूछ लेते हैं कभी कभी, तो ऐसी भी आपको इसमें मिल जाएंगी, ठीक है। चलिए, तो ये आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, ये पूरा डेटा है उस बच्चे के वजन के बारे में। तो पहला क्या हुआ, वेस्टिंग। वेस्टिंग क्या होती है? तो हमने पढ़ा कि जो वेस्टिंग होती है वो क्या होती है, अगर बच्चे की लंबाई के अकॉर्डिंग उसका वजन नहीं है तो वो क्या है, कुपोषित कहलाता है। और कुपोषित पहला टाइप क्या हुआ ऐसे कुपोषण का, वेस्टिंग। क्या हुआ, वेस्टिंग, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पर। हाँ।
देखो अब बात करते हैं स्टनिंग। दूसरा टाइप क्या है? स्टनिंग। दूसरा भी ये कुपोषण का प्रकार है। बच्चे का वेट तो है पर बच्चे की हाइट ही नहीं है, है ना। तो ये आप जो देख रहे हो ये क्या हो जाएगा हमारा, ये हो जाएगा स्टनिंग। स्टनिंग का अर्थ क्या होता है? स्टनिंग का अर्थ होता है कि आयु के अनुसार ऊंचाई में कमी होना, है ना। मतलब बच्चे की जितनी हाइट होनी चाहिए एज के अकॉर्डिंग उतनी हाइट नहीं है, तब वो किस में जाएगा? तब भी वो कुपोषण के अंतर्गत जाएगा, उसको आप कुपोषित बोलोगे, है ना। आप ये पैरामीटर से ये अंदाजा लगा सकते हो कि कौन बच्चा कुपोषित है कौन नहीं है। हमको लगता है कि जिनकी बिल्कुल पसलियां दिखती हैं वो कुपोषित है, भैया वो गंभीर कुपोषित है, वो गंभीर कुपोषित है, है ना। ऐसे बच्चे जिनकी पसलियां नहीं दिख रही हैं पर उनमें ये वाले गुण हैं, तो कहीं ना कहीं आपको उनकी डाइट पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि वो कुपोषित के लक्षण हैं। हाँ देखो, आयु के अनुसार यदि हम बात करें तो अगर आपकी हाइट आपकी एज के अकॉर्डिंग नहीं है, ठीक है, अगर आपकी एज के अकॉर्डिंग नहीं है तो आप ये देखोगे कि इसे क्या कहते हैं, इसे नाटापन या क्या कहते हैं, ठिगनापन कहते हैं, ठीक है। 18 साल की जब हमारी एज हो जाती है, 18 साल की आयु में हम अपनी हाइट का 100% क्या कर लेते हैं, प्राप्त कर लेते हैं, ठीक है। और 13 से 15 साल की उम्र में हम कितना प्राप्त कर लेते हैं, हमारी हाइट का 85%, और लड़कियां कितना प्राप्त कर लेती हैं, 90%। लड़कियों की हाइट जल्दी बढ़ती है, ठीक है। हाँ चलिए उसके बाद देखो यहाँ पर आपको क्या दिखाया गया है कि अगर कोई बच्चा उसकी हाइट जितनी होनी चाहिए उस एज में उसकी उतनी हाइट नहीं है, तो फिर वो क्या कहलाता है, वो ठिगनापन कहलाता है, या तो वो क्या कहलाता है, या तो वो नाटापन कहलाता है, ठिगनापन कहलाता है या तो नाटापन कहलाता है। तो ये भी कुपोषण ही है, ठिगनापन नाटापन, है ना, हाइट कम रह जाना, क्योंकि न्यूट्रिएंट की कमी से आपकी आपके अंदर हाइट कम रह गई है, ठीक है। फिर देखो लंबाई का जो मापन किया जाता है वो किससे, स्टेडियोमीटर से किया जाता है। और ये आपको ध्यान रखना है इन्फेंटोमीटर। इन्फेंटोमीटर क्या होता है, इन्फेंटोमीटर से छोटे बच्चे, छोटे बच्चे, कितने छोटे बच्चे भैया, 1 साल, 2 साल, 3 साल तक के जो बच्चे हैं जो भी खड़े नहीं हो पाते हैं, उनकी उनकी हाइट, उनकी हाइट मापी जाती है, मापी जाती है, उनकी हाइट मापी जाती है। आप देख पा रहे हो यहाँ पे एक बच्चा लेटा हुआ है, है ना, छोटू सा। तो ये जो बच्चा है इसकी हाइट कैसे मापेंगे? इन्फेंटोमीटर से मापेंगे। किससे मापेंगे? इन्फेंटो, इन्फेंटोमीटर, इन्फेंटोमीटर, इन्फेंटोमीटर से हाइट मापी जाती है बच्चों की लेटाकर। इस प्रकार से ये इंस्ट्रूमेंट है ना। और एक क्या होता है वो स्केल वाला, स्टेडियोमीटर स्केल वाला। तो पांच साल ऐसे बच्चे जो खड़े होने लग गए लगभग, उनकी हाइट किससे मापोगे? उनकी हाइट मापोगे स्टेडियोमीटर से मापोगे, ठीक है ना। हाँ ठीक है। चलिए अठारह साल में हम हंड्रेड परसेंट हमारी हाइट का जो होता है वो पार कर लेते हैं। अठारह साल के बाद अगर कोई आपसे ये बोले कि भैया ये वाला प्रोटीन पी लो हाइट बढ़ जाएगी, लटक लो हाइट बढ़ जाएगी, तो कतई उसकी बात में मत आना। अकॉर्डिंग टू biology आप अठारह साल की उम्र में या ज्यादा से ज्यादा आप उन्नीस साल की उम्र में आपकी जो हाइट होनी थी उसका हंड्रेड परसेंट आपने प्राप्त कर लिया है, है ना। और हाइट कैसे बढ़ाओगे ये बताओ? हड्डी बढ़ाओगे क्या अपनी? हाइट कैसे बढ़ाई जा सकती है? ठीक है, हाइट नहीं बढ़ाई जा सकती। तो ये जो आपको बोलते हैं ना, प्रोडक्ट दिखाते हैं कि ये आप इतनी हाइट बढ़ा लो, ये आपको ये पीना चाहिए, प्रोटीन्स वगैरह जो आपको देते हैं सप्लीमेंट हाइट बढ़ाने के, ध्यान रखना हाइट नहीं बढ़ती। आप हेल्थ बढ़ा सकते हो, मोटे हो सकते हो, दुबले हो सकते हो, लंबे कैसे हो सकते हो, है ना। तो हाँ, प्रोटीन से आप मोटे हो सकते हो और आप दुबले हो सकते हो, लेकिन कभी भी ध्यान रखना कोई भी ऐसी दवा नहीं है जो आपकी हाइट बढ़ा दे। अठारह साल के बाद आपकी हाइट वैसे नहीं बढ़नी, और आप अठारह साल से पहले ले रहे हो तो आपकी अठारह साल तक हाइट बढ़ जाएगी। तो थोड़ा संयम रखें, ठीक है। कुछ नहीं होता, क्या हड्डी खींचोगे? ठीक है, आपके हड्डी के जॉइंट्स वगैरह सब कंप्लीट हो जाते हैं पच्चीस साल तक, और, और क्या कंप्लीट करोगे, ठीक है। चलिए अब देखते हैं स्टनिंग। स्टनिंग क्या होता है, मतलब कि हाइट कितनी होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पर आप यहाँ देखोगे कि जन्म के समय एक बच्चा कितना लंबा होता है। जब बच्चे का जन्म होता है तो बच्चा कितना लंबा होता है, तो वो 48 से कितना 50.2 सेंटीमीटर क्या होती है, लंबाई होती है किसकी, बच्चे की, ठीक है। एक बच्चा कितना होता है तो हाइट कितनी होती है उसकी, 50.2 सेंटीमीटर होती है। और वजन कितना होता है बच्चे का, तो वजन बच्चे का हो सकता है साढ़े तीन किलो या फिर कितना हो सकता है ढाई किलो।
एवरेज लड़कियों की हाइट हो सकती है इतनी, लड़कों की हाइट हो सकती है इतनी, ठीक है। आप देखोगे 45 सेंटीमीटर से अगर बच्चा हाइट में कम है, अगर उसकी हाइट 45 सेंटीमीटर से कम है, नवजात शिशु की जो भी जन्मा है, तो फिर उसको क्या है, उसको नाटापन है, उसकी हाइट छोटी रह जाएगी। हो सकता है कि उसको क्या है, कुपोषित है वो, उसको आप खिलाओ पिलाओ, वरना संभावना यह है कि वो क्या रह जाएगा, वो थोड़ा सा बोना रह सकता है। क्या रह सकता है, बोना रह सकता है, ठीक है। ये सब चीजें मापी जाती है वहीं पर, कुछ नहीं होता, कुछ भी नहीं होता। मैं यहाँ खड़े होके किसी का नाम नहीं ले रही हूँ, लेकिन कुछ नहीं होता। पौंड में भी होता है, पौंड में अगर हम देखें तो सबसे हेल्दी बच्चे होते हैं 7 से 8 पौंड के, ठीक है, 7 से 8 पौंड के, हम्म, ठीक है। हाँ हाँ, एक्सरसाइज आप यदि करोगे, देखो एक बात और ध्यान रखना, मैटर करता है रीढ़ की हड्डी। आप, आपकी हाइट आप 1 इंच ग्रोथ कर सकते हो यदि आप इस प्रकार से रीढ़ की हड्डी को सीधा कर लो। ये रीढ़ की हड्डी जो है, ठीक है, आपको देखना थोड़ा सा इजाफा हो जाएगा। अगर कोई ऐसे ऐसे करके चलता है, ऐसे ऐसे करके चल रहा है, वो ये देखो ये ऐसे, तो ऑलरेडी 1-2 इंच का फर्क दिखेगा। लेकिन आप तन के चलो ना, तो आपकी वैसे भी 2 इंच हाइट, 1 इंच हाइट तो वैसे भी आपने आपकी हड्डी से झुका ली है। ये हड्डी के कारण इस प्रकार से हाइट कम लगती है आपको, ठीक है। और एक भ्रांति है कि सोते समय हाइट बढ़ जाती है, असल में सोते समय आप सीधे सोते हो, आपकी रीढ़ की हड्डी सीधी होती है, ठीक है। तो आप थोड़ा तन के चलोगे तो भी आपको अलग ही फील होगा थोड़ा सा। चलिए, नहीं बात सही है। कितने लोगों को मैंने देखा है ऐसे लड़के जो बाइक चलाते हैं टशन मार के, पर कभी उनको देखना आप इस प्रकार से बाइक है, बाइक है, ऐसे बैठते बाइक पे, ऐसे ऐसे बाइक चलाते हो, यूं यूं करके बाइक चलाएंगे। अरे बाइक चला रहे हो थोड़ा ऐसे बैठो, ऐसे बैठो तो थोड़ा कुछ लगेगा भी। ये ऐसे बाइक चलाते हो और ऐसे में वो बाल भी जमा लेते हैं ऐसे स्टॉप के ऊपर ऐसे बैठ के। क्या है ये, है ना। मैंने तो देखा है बहुत सारे लोग, उनको लगता है हम बहुत हैंडसम लग रहे हैं, हम बहुत स्मार्ट लग रहे हैं, हम मतलब एकदम हम कूल लग रहे हैं बाइक चलाते हुए, लेकिन उनको ये नहीं पता है कि तुम सामने से अपने आप को देख रहे हो, तुम साइड से भी तो देखो। ये इधर साइड वाला जो व्यक्ति आपको देख रहा है, इस साइड में जो उस तरफ खड़ा है गाड़ी लेके, वो जब आपको देखेगा तो आप यूं हो, और उसको क्या लग रहा है, ऐसे देखता हो कि मैं एकदम स्मार्ट लग रहा हूँ, बढ़िया बाल वाल जमाता हूँ। नहीं भैया, आपका पोस्चर सही करो थोड़ा सा, ये होता है, ठीक है। चलिए उसके बाद आप देखो एक वर्ष में बच्चे की आयु कितनी हो जानी चाहिए, तो 75 से 76 सेंटीमीटर के लगभग हो जानी चाहिए, ठीक है। दो वर्ष में कितनी, 87, तीन वर्ष में कितनी, 96, और आपकी चार वर्ष में कितनी हो जानी चाहिए, तो हंड्रेड पॉइंट चार सेंटीमीटर, ठीक है। इसको थोड़ा सा इधर खसका देना, थोड़ा छोटा कर देना। नहीं भैया लड़कियां भी ऐसी, लड़कों से मतलब लड़कियां भी ऐसी, लड़कियों का भी आधा बदन ही झुका रहता है ऐसा करके, वो ऐसे बैठ के लिखती हैं, वो ऐसे क्लास में देखा है मैंने लड़कियों को, वो तो पूरी सिकुड़ जाती है ऐसे करके, वो ऐसे लिखती बैठ के। हाँ ठीक है, देखो अगर मैं बात करूं किसकी, चार वर्ष में, तो आपको ये ध्यान रखना है चार वर्ष में कितनी हो जाती है, दो गुना हो जाती है। चार वर्ष में हमारी जो लंबाई होती है, हमारी जो लंबाई होती है वो कितनी हो जाती है, जन्म के, जन्म के समय की, जन्म के समय की कितनी हो जाती है, तो दो गुना हो जाती है। आपकी जितनी भी लंबाई रही हो उसकी डबल हो जाएगी कब, आप जब चार वर्ष के हो जाओगे। कितनी थी देखो यहाँ पे पचास सेंटीमीटर थी ना, देखो यहाँ पे कितनी है, दो गुना हो गई, दो सेंटीमीटर, ठीक है। चलिए, हाँ सच में आप लोगों को पता होगा कुपोषण कहलाता है। कहीं अगर ब्यूटी इंडस्ट्री की हम बात करें तो हमारी ये वाली जो हड्डी होती है कॉलर बोन, इसका दिखना ये साइन है कि आप बहुत खूबसूरत हो, इसे ब्यूटी बोन की संज्ञा दी गई है। मतलब अगर लड़कियों के अंदर ये हड्डियां दिखती हैं तो वो खूबसूरत हैं, पर भारत में अगर हम बात करें, अगर आपकी ये हड्डियां दिखती हैं तो आप फिर कुपोषित हो, आप थोड़ा सा खाओ, है ना, वरना ये जो हड्डियां हैं ये ब्यूटी बोन की कैटेगरी में आती है। तो अलग-अलग जगह के अलग-अलग, अ, वो हैं, और कुछ लोग तो इस पे हाईलाइट भी करते हैं इनको दिखाने के लिए, वो चीज है। हाँ, किसको कपड़े पहनाओ, हटा दिया उसको। चलो देखो क्वाशियोरकर, क्वाशियोरकर क्या होता है, क्वाशियोरकर की यदि मैं बात करूं तो एक से, एक से चार साल की आयु में ये होता है, है ना। कितने साल के बच्चे में, तो एक से चार साल के बच्चे में आपको क्वाशियोरकर देखने को मिलेगा। अब आप सोचोगे अरे ये तो हमने पढ़ लिया, ये क्यों पढ़े? सुनो, पढ़ो इसलिए क्योंकि इस चीज में अभी आपने पूरी बात नहीं सुनी होगी। मैरास्मस और क्वाशियोरकर दोनों में थोड़ा सा अंतर है। सुनो क्या है, यहाँ पे क्या लिखा है कि लक्षण क्या है, बच्चे का जो शरीर होता है उसका क्या होता है, विकास प्रभावित हो जाता है। सेकंड बात है, सबसे पहले क्या है, एडिमा। एडिमा क्यों होती है आपको पता है, सूजन क्यों होती है? आपके जब ब्लड के अंदर क्या हो जाए, एल्ब्यूमिन प्रोटीन कम हो जाए, एल्ब्यूमिन प्रोटीन अगर आपके ब्लड में क्या हो गया है, कम हो गया है, एल्ब्यूमिन प्रोटीन क्या हो चुका है, कम हो चुका है, तो आपको क्या हो जाएगा, आपको एडिमा हो जाएगा, सूजन आ जाएगी, है ना। सेकंड क्या है, लीवर में सूजन होती है ऐसे बच्चों को, उनका खाने में बहुत प्रॉब्लम होती है, खाना पचाने में, ठीक है। पेट फूला हुआ, क्वाशियोरकर का अगर हम एक साइन की बात करें, एक शब्द में एक लक्षण जो क्वाशियोरकर को क्या कर दे, डिफाइन कर जाए, पेट का फूला होना। इसलिए नहीं कि बच्चा खाते पीते घर से, इसलिए क्योंकि उसके हाथ पतले पतले होते हैं और पेट क्या होता है, फूला सा होता है, बहुत बड़ा होता है, ठीक है। देखो ये जो बच्चा है, है ना, तो इसका क्या होगा, सिर्फ ये पेट ही बाहर होगा, बाकी इसके हाथ तो क्या होंगे, ऐसे जरा जरा से होंगे, ठीक है। और ये इसकी पसलियां दिख रही है ऐसे, ठीक है। और ये क्या है, ये बड़ा सा पेट है इसका, ठीक है। तो पेट ही फूला होता है, बाकी कुछ नहीं होता, ठीक है। हम्म, चलो फिर देखो, त्वचा पीली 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 पड़ जाती है, है ना, स्किन क्यों पड़ जाती है भैया, लीवर में सूजन है, लीवर की प्रॉब्लम के कारण। मांसपेशी, मांसपेशी में प्रॉब्लम होती है, मांसपेशी में खंडन होने लगता है, भूख की कमी देखने को मिलती है, आपके रक्त में कमी देखने को मिलेगी, और मानसिक परिवर्तन। ऐसे बच्चे कैसे होते हैं, ऐसे बच्चे होते हैं चिड़चिड़े, चिड़चिड़े बच्चों में क्या होती है, चिड़चिड़ापन डेवलप हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, चिड़चिड़ापन डेवलप होता है। आपने देखा होगा कुछ ऐसे बच्चे हैं जो बढ़िया से दूध वूध पी लेते हैं और खेला करते हैं, है ना। कुछ ऐसे बच्चे हैं जो पे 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 रोए करते हैं, मतलब कि उठेंगे तो पे पे पे, उसके बाद फिर देखो तो उनको दूध पिला दो, खाना वाना खिला दो, पे पे, पापा दिख गए तो पापा पापा, मम्मी दिख गई तो मम्मी मम्मी। मतलब उन बच्चों की ये हालत है कि वो बेवजह का रोते हैं। कभी कभी अगर वो नहीं रोते तो लगता है कि इसकी तबीयत ठीक नहीं होगी इसलिए नहीं रो रही है ये, ऐसे रोते हैं, ठीक है। और माताएं बच्चों को गोद में लेंगी, आप खिलाओ, अरे बेटा कैसा है, अपन खिलाते ना ऐसे करके चुटकी बजा के, तो वो ऐसे देखेंगे आपको, ऐसे देखेंगे और फिर जाके मम्मी को लिपट जाएंगे, ऐसे देखेंगे फिर जाके मम्मी को लिपट जाएंगे। कभी कभी आपकी शक्ल देख के भी बच्चा रोने लगता है, तो आप टेंशन मत लेना, आपकी शक्ल में कोई दुर्गति नहीं है, आपकी शक्ल ना जोकर वाली है ना आप कार्टून हो। और इसका मतलब ये भी नहीं कि बच्चा आपकी शक्ल देख के रो रहा है तो आप भयानक हो या आप भैंसासुर जैसे लग रहे हो। असल में उस बच्चे को चिड़चिड़ापन है क्योंकि उसमें न्यूट्रिशन की कमी है, इसलिए वो बच्चा रो रहा है, है ना। तो ऐसे बच्चे जो दिन भर रोते रहते हैं, चिड़चिड़ापन करते रहते हैं, है ना, उनको अजीब सा खिचखिची आती है, है ना, बाल खींच लेते हैं, ऐसे बच्चे जो होते हैं ना वो भी क्वाशियोरकर की कैटेगरी में जाते हैं, क्योंकि चिड़चिड़ापन है कुपोषण का लक्षण, ठीक है। लड़कियों में भी ऐसी होता है आजकल के तो लड़कियों भी शायद लड़कियों में भी कुपोषण है, वो भी मुंह बनाती देख के। हाँ, नहीं सच में ऐसे बच्चे जो होते हैं ना, उनकी ऐसी इच्छा होती है चाटा देकर तोड़ दूं इनको। मतलब कोई खिलाना है तो खेलो ना बच्चे को। एक तो किसी को इतनी फुर्सत होती नहीं कि बच्चे खिलाए, उस पर भी तुमको खिला रहे हैं, मजबूरी है नहीं तो आप बच्चों को खिलाना पड़ता है। <laughs> देखो भैया ऐसा है, ये तो मेरे लिए भी सरप्राइज था। इसका नाम भी तो रखे मोए मोए। हम्म चलो अब मेरी बात सुनो। क्या? हाँ देखो ऐसे जो बच्चे होते हैं ना, ऐसे जो बच्चे हैं वो क्या है, इसका क्या निकला है, इसका पेट, पेट क्या है बड़ा, ठीक है, और हाथ क्या है इसके पतले, हाथ क्या है इसके पतले, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर ये जो इसका पेट है, ये पेट ही फूला हुआ है, ठीक है। दिखने में ऐसा लग रहा है कि पूरी के पूरी क्या घटक चुका है, एक मुर्गी इसके अंदर हो। <laughs> ऐसा लग रहा है कि मुर्गी पकड़ के खा गया उसके पेट के अंदर, जैसे वो सांप का पेट फूल जाता है ना ऐसे। तो <laughs> सांप पीछे से पतला होता है, आगे से पतला होता है, लेकिन उसका पेट ऐसा बड़ा सा हो जाता है जब वो अपनी सीमा से ज्यादा निगल ले कोई चीज। आपने देखा होगा सांप इतना बड़ा अंडा है <laughs> वो निकल जाता है। तो, तो उस प्रकार से अगर देखा जाए तो मैं सिर्फ समझा रही हूँ कि जो बच्चे होते हैं उन, उन वो पूरे पतले से होते हैं, पर उनका जो पेट होता है ना वो ऐसा पेट सा निकला होता है, ऐसा लगता है कि इसने कुछ ऐसी चीज खा ली है जो उसके पेट में जाके अटक गई है। यह मतलब है बोलने का। <laughs> हाँ ठीक है, चलो आगे बात करते हैं। बच्चा तो हंस रहा था यार। चलिए मरासमस है ना। हम्म अरे अरुण ये एक एग्जाम्पल है, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है, ये एक एग्जाम्पल है कि हाथ पैर एकदम पतले से होते हैं और सिर्फ पेट ही फूलता है जनरली, ऐसा कुछ नहीं है, है ना। एक दिमाग में याद रखने के लिए। कॉमेशी, पहली बात तो आ, आपको छह महीने से पहले कुछ खिलाना नहीं है, क्योंकि बच्चे को पेट में समस्या हो जाती है, उनको गैस की प्रॉब्लम, उनके पाचन में प्रॉब्लम हो जाती है, और उनको दिक्कत इस बात की होती है कि अक्सर वो बच्चे पेट दर्द की शिकायत को लेकर फिर हॉस्पिटल दौड़वाते रहते हैं पेरेंट्स को। तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना कि उनको आप पानी पिलाओ, है ना, उनको ऊपर का कुछ खाना दे रहे हो, छह माह तक तो कुछ भी नहीं खिलाना है, ठीक है। ये तो न्यूट्रिशन की कमी के कारण होता है, मेनली प्रोटीन की कमी के कारण, ठीक है। चलिए अब देखो मैरास्मस की यदि बात करूँ तो आपको मैरास्मस में यहाँ पे एक बच्चा दिख रहा होगा, ठीक है। ये जो बच्चा है इसमें आपको क्या चीज अलग दिख रही है क्वाशियोरकर से?
हम्म, हाँ चलो देखो यहाँ पर, यहाँ पे आप ये देखोगे कि ये जो बच्चा है इसके अंदर आपको क्या दिख रहा है पता है, इसकी जो स्किन है ना, स्किन लटकी हुई, स्किन क्या है इसकी, लटकी हुई है, है ना, क्या है, क्या है इसकी स्किन लटकी हुई है, ठीक है। तो हम ये देखेंगे कि जो मेरास्मस रोग होता है वो क्या होता है, 16 से 18 माह के बच्चों में होता है। दोनों में फर्क क्या दिखा ये बताओ। दोनों में फर्क आपने ये देखा कि वो 1 से 4 साल के बच्चों में हो रहा था, ये माह के हिसाब से। देखो इसमें क्या होता है, इसका लक्षण क्या है, बच्चों को दस्त लग जाते हैं, बच्चे अक्सर दस्त करते रहते हैं, लूज मोशन लग जाते हैं, और वजन में क्या होती है, कमी। कितनी कमी होती है, तो आप देखोगे कि सामान्य बच्चों के वजन से 6% वजन कम रहता है ऐसे बच्चों का, ठीक है ना। हम्म, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे, यहाँ पर क्या है, खाने का पाचन नहीं होता और त्वचा कैसी होती है, लटकी हुई होती है ऐसे बच्चों की, ठीक है। तो मरास्मस और क्वाशियोकर में आपको दो डिफरेंस देखने को मिलेंगे। दोनों में समानता यह है, दोनों होते प्रोटीन से है, दोनों में अंतर यह है कि एक चार, एक से चार साल के बच्चों में होता है, एक छह से अठारह माह के बच्चों में होता है। एक के अंदर पेट फूल जाता है, एक के अंदर स्किन लटक जाती है, ठीक है। चलिए हाँ, अब भैया इसमें फोटो में तुम्हें कैसे पता लगेगा कि इसको दस्त लगे हैं कि नहीं लगे हैं? ऐसी बात तो करो थोड़ी सी के मतलब समझ में आए तुम लोगों के जेन्युइन वो हो, डाउट हो, कि इसको देख के तो लग नहीं रहा कि इसको दस्त लगे होंगे। उसको जब फोटो क्लिक करवाई थी ना तो डायपर चेंज कर दिया था। इतनी बात है। देखो कुपोषण में देखो गंभीर कुपोषण, गंभीर कुपोषण का मतलब क्या होता है? गंभीर कुपोषण का मतलब ये होता है कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा गंभीर कुपोषण को बहुत कम वजन और ऊंचाई, है ना, मतलब बच्चे की बहुत कम वजन है, बहुत कम ऊंचाई है उसकी, ठीक है, तो उसको बताया गया है कि वो गंभीर कुपोषण में। और आपको एक बात दिमाग में बिठा लेनी है कि ये देखो, ये जो बाह की जो परिधि होती है ना, आप इसको टेप से मापोगे ना इसको, तो कितनी आएगी ये 15 एम एम। 15 एम एम से अगर वो कम है तो वो किसमें जाएगा, वो गंभीर कुपोषण में जाएगा। अब आप सोचोगे ये सब कौन करता है, ये सब आंगनवाड़ी, आंगनवाड़ी केंद्र, आंगनवाड़ी केंद्र पर, है ना, ये सब होता है। वजन वगैरह मापा जाता है कहाँ? आंगनवाड़ी केंद्र पर मापा जाता है। हाँ, डब्ल्यू एच ओ जेनेवा वाला, ठीक है। उसके अलावा यदि मैं बात करूं आंगनवाड़ी में, तो अगर आंगनवाड़ी केंद्र में मेजरमेंट के दौरान उनको ऐसा लगता है कि बच्चा किसमें है, गंभीर कुपोषण में है, तो फिर वो किसी संस्था से संपर्क करके उसे वहां रेफर करते हैं, ठीक है। फिर देखो, भूखमरी के कारण या फिर किसी प्रकार से प्रोटीन की कमी के कारण ये होता है। और आप यहाँ देखोगे कि जो एस ए एम है आपका, मतलब कि माल न्यूट्रिशन, गंभीर कुपोषण से पीड़ित जो बच्चे होते हैं उनके अंदर मृत्यु की संभावनाएं कितनी होती है? नौ गुना से अधिक होती है, उनकी मृत्यु की संभावनाएं अधिक हो जाती हैं, ठीक है। हाँ, इनकी मृत्यु की संभावना क्या होती है? अधिक हो जाती है। चलिए आगे बात करते हैं नेक्स्ट पर। उसके बाद देखो मध्यम कुपोषण क्या है। मध्यम कुपोषण की यदि हम बात करें तो मध्यम कुपोषण में निर्बलता के कारण, मतलब दुबलापन, अगर किसी में दुबलापन है, ठीक है, निर्बलता के रूप में जाना जाता है और इसे लंबाई के अनुपात में आवश्यक वजन, है ना, मतलब कि अगर लंबाई के अनुसार उसका वजन कम है तो मध्यम कुपोषण के अंतर्गत आएगा। लेकिन उसका जो बाह होगा, यहाँ पर जो बाह होगी वो कितनी होनी चाहिए, ग्यारह से बारह सेंटीमीटर के अगर मध्य हुई तो वो मध्यम कुपोषण के अंतर्गत जाएगा, ठीक है। और ध्यान रखना मध्यम कुपोषण के जो बच्चे होते हैं वो ज्यादा टेंशन लायक नहीं है, उनका, उनको अगर आप न्यूट्रिशन दो तो वो वापस रिकवर हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, अच्छा ये चार्ट क्या है, तो ये क्वेश्चन आया हुआ है कि चार्ट में कितने रंग होते हैं, इसको क्या बोलते हैं, वृद्धि निगरानी चार्ट। अगर आपसे पूछे ये चार्ट कौन सा है तो आप बोलोगे इस चार्ट का नाम है, नाम क्या है इसका, वृद्धि, वृद्धि निगरानी, वृद्धि निगरानी चार्ट, वृद्धि निगरानी चार्ट है। इसमें तीन कलर का उपयोग किया जाता है, ठीक है। ये जो ग्रीन है ये किसमें आ जाएगा आपका, ये आ जाएगा आपका सामान्य, सामान्य, ये आ जाएगा मध्यम, ठीक है, और ये आ जाएगा गंभीर, गंभीर कुपोषण के अंतर्गत, ठीक है। आलू चार्ट नहीं है वो, हाँ, सीवियर एक्यूट malnutrition S A M, ठीक है। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। अब देखो योजनाएं, योजनाएं क्या है, योजनाएं से मतलब ये है कि सरकार द्वारा, सरकार द्वारा की गई पहल। सरकार ने क्या की है, सरकार ने पहल की है। क्या की है भैया, तो सरकार द्वारा क्या की गई थी, पहल की गई।
हम्म, आंगनवाड़ी में ही वही यूज होता है वो, ठीक है। चलो देखो यहाँ पर सबसे पहले कौन सी योजना, ये पढ़ लो दादा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपकी हर जगह आती है, ये जरूरी थोड़ी है, ये योजनाएं कभी-कभी पूछ ली जाती है, ठीक है। देखो सबसे पहली कौन सी है, सबसे पहली है आपकी एनीमिया मुक्त भारत। पहली कौन सी है? एनीमिया मुक्त भारत अभियान। इसे कब चलाया गया? तो इसे 2018 में शुरू किया गया था, एनीमिया मुक्त भारत, ठीक है। और ये क्या है? एनीमिया मुक्त भारत मिशन है। अपने यहाँ एमपी में अलीराजपुर में ज्यादातर चलाया गया है ना, अलीराजपुर साइड में, ठीक है। मिशन का उद्देश्य एनीमिया की वार्षिक दर को 1 से 3% अंक तक कम करना है, है ना। एनीमिया मतलब कि जो खून की कमी से एनीमिया रोग होता है उसे कम करने के लिए क्या है हमारे पास, एनीमिया मुक्त अभियान चलाया गया है। 2018 याद रखना है, ठीक है। फिर देखो ये क्या है आपका आईसीडीएस, इसी को बोलते हैं आईसीडीएस, ठीक है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट, ठीक है। तो ध्यान रखना कि एकीकृत बाल विकास सेवा योजना, ये बहुत जरूरी है। आईसीडीएस एकीकृत बाल विकास योजना, इसे वर्ष 1957, 1975 में शुरू किया गया था, है ना। ये, अ, 1975 में शुरू किया गया था और इस योजना का उद्देश्य 6 वर्ष से कम उम्र के बच्चे तथा उनकी माताओं को पूरक पोषण, है ना, पूरक पोषण आहार, स्कूल पूर्व अनौपचारिक शिक्षा। स्कूल पूर्व अनौपचारिक शिक्षा का मतलब क्या होता है? आंगनवाड़ी के अंदर जो बच्चे आंगनवाड़ी जाते हैं ना स्लेट लेके, आंगनवाड़ी में जो शिक्षा दी जाती है उसके बारे में बात हो रही है, ठीक है। तो ये क्या है, आंगनवाड़ी में जो पढ़ाते हैं ना बच्चों को वो है, ठीक है। अनौपचारिक शिक्षा, पोषण एवं स्वास्थ्य शिक्षा, टीकाकरण, जितने भी टीके लगते हैं देख लो, टीकाकरण इसमें आएगा, स्वास्थ्य जांच, ये सब किसके अंतर्गत आती है? आईसीडीएस के अंतर्गत आती है। इसकी जो आपकी वो हुई थी, ये जब चालू हुई थी, ये कब हुई थी? 1975 में हुई थी, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, 2 अक्टूबर। चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। योजना सेकंड क्या है? प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना। प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना क्या है? तो गर्भवती महिलाओं को प्रसव के लिए बेहतर सुविधाओं, का लाभ उठाने हेतु छह हजार रुपए सीधे उनके बैंक खातों में आते हैं। ये तो सभी को पता होगा आप लोगों को कि जो भी महिलाएं सरकारी अस्पताल वगैरह में या पंजीकरण करवा लेती हैं तो डिलीवरी के समय उनके खाते में कितने रुपए आते हैं? छह हजार रुपए आते हैं। तो ये किस योजना के तहत आते हैं? ध्यान रखना, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत आते हैं। ठीक है, उसके बाद देखो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम दो हज़ार तेरह, इसका उद्देश्य अपनी संबंध योजनाओं और कार्यक्रमों के माध्यम से सबसे कमजोर लोगों के लिए भोजन, पोषण, है ना, ये सब क्या करना है, सुनिश्चित करना है। ठीक है ना। हाँ, वो राजस्थान में बांसवाड़ा की कड़ी पंचायत से शुरू हुई थी। स्वरूप, स्वरूप कह रहे हैं, ठीक है, स्वरूप कंवर। फिर देखो और कौन सी योजना है, दो योजनाएं और है यहाँ पर। मध्यान्ह भोजन योजना है ना, मिड डे मील सुना होगा आपने। तो इसका उद्देश्य स्कूल के बच्चों के बीच पोषण स्तर में सुधार के लिए। अच्छा, आपसे पूछा जाए ना कि ये वाली जो है, जो स्कूल में खाना पड़ता है सरकारी स्कूल में, ये किसके लिए? छात्रों की भागीदारी बढ़ाने के लिए। इसका उद्देश्य क्या था? इसका उद्देश्य है छात्रों में भागीदारी बढ़ाने के लिए। ठीक है, तो छात्रों की भागीदारी बढ़ाने के लिए यदि हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, स्कूल में बच्चों के लिए आपको पता है इस सरकारी स्कूल में मिलता था आपका खीर पूड़ी, उपमा, दाल चावल, ठीक है, रोटी सब्जी, तो ये वही वाला, वो वाली योजना है। ठीक है, उसके बाद देखो पोषण अभियान भी चलाया है भारत सरकार ने दो हज़ार बाईस तक कुपोषण मुक्त भारत सुनिश्चित करने के लिए एक राष्ट्रीय पोषण मिशन या पोषण अभियान भी प्रारंभ किया है। हाँ, अब तो कोई नहीं जाता स्कूल, आधे स्कूल ऐसे ही खाली पड़े रहते हैं। हाँ ठीक है, चलिए उसके अलावा ध्यान रखना mahila supervisor का एक new offline batch plus online batch दोनों शुरू होने वाला है। कब से? तो ध्यान रखना सत्रह जनवरी से। ये जो सत्रह आएगी ना, इस समय स्टार्ट हो जाएगा, ऑफलाइन भी है और ऑनलाइन भी रहेगा बैच। ठीक है, सेकंड बात ये है कब से, तो दो बजे से लेकर सात बजे तक की क्लासेस लगेंगी इसके अंदर। ठीक है, चलो, और MPPSC का भी प्री, मेंस और इंटरव्यू, इन तीनों को टारगेट कर कर एक बैच स्टार्ट हो रहा है, वो पंद्रह जनवरी से शुरू होने वाला है। आठ से तीन उसका टाइम रहेगा, नौ लखा सेंटर पर ये चालू होने वाला है। दो दिन का डेमो क्लास फ्री है इसके अंदर। ठीक है, चलो भैया एमसीक्यू लगाओ आप। हम्म, अरे क्या नाइस सेशन, अभी रुको, क्लास है अभी तो आगे।
ठीक है, चलिए आंसर लगाओ इसका। उसने पूछा है कुपोषण होने के क्या कारण है, या फिर उसने बोला है कुपोषण के कारण होने वाला रोग कौन सा है? क्वाशियोकर, मेरास्मस, रिकेट्स, घेंगा या सब में से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। जल्दी बता दो। हाँ, क्या राइट आंसर हो जाएगा इसका? इसका राइट आंसर है आपका ए। ठीक है, अभी बताया मैंने ए, क्वाशियोकर और मेरास्मस। ठीक है, तो ये आपके रोग जो हैं वो किससे होते हैं? कुपोषण के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। अधिकांश बाल मृत्यु का प्रमुख कारण क्या है? मतलब कि बच्चों की जो मृत्यु हो जाती है छोटे में, उनका कारण क्या हो सकता है? हम्म मनीषा राजपूत, आपका कमेंट पढ़ लूं, लेकिन आप कमेंट करो तो सही वापिस। चलिए, क्या आंसर हो जाएगा इसका राइट आंसर? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? संक्रमण, कुपोषण, कुपोषण तथा संक्रमण या फिर मलेरिया। हाँ, राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? सी। देखो इन्फेक्शन और क्या होना, कुपोषण। इन्फेक्शन और कुपोषण से क्या होती है, सबसे ज्यादा बाल मृत्यु दर देखी गई है। ठीक है, चलिए आगे बात करते हैं। निम्नलिखित में से अनुपयुक्त है, मतलब निम्नलिखित में से कौन अनुपयुक्त है बताओ। शिशु को पीने का पानी उबाल कर दो, शिशु को समस्त प्रतिरक्षण दो, जांच हेतु शिशु को नियमित रूप से निदान गृहों में ले जाओ, या इनमें से कोई नहीं। कौन सा इसने ऐसी बात कही है जो वेस्ट है, कोई मतलब नहीं जिसका, ऐसी कौन सी बात है इसका कोई अर्थ ही नहीं निकलता। चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से कोई नहीं, सभी बातें जो हैं वो पते की हैं। ठीक है, सभी बातें ही पते की हैं, कोई ऐसी उसने गलत बात नहीं कही इसमें जो हमें अलग लगे। ठीक है, चलिए, नवजात बच्चों को किस समय से माँ के दूध के साथ ठोस आहार देना चाहिए? ऐसी कौन सी आयु है उसके बाद आप माँ के दूध के साथ कुछ दे सकते हो उसे? ये तो तीन क्लास में मैंने चिल्ला चिल्ला के बताया आपको। चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? छह ना, क्या हो जाएगा? चलो छह आंसर लगा रहे हो तुम लोग, एक बार देख लूं। छह माह।
हम्म, चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? छह माह। ठीक है, छह माह तक आपको पानी तक नहीं देना है। छह के बाद अब पूरक आहार का मतलब होता है जो दूध के साथ दिया जाए, फिर वो दिया जा सकता है। ठीक है, चलिए, कुपोषण का प्रारंभिक लक्षण क्या है? कुपोषण का प्रारंभिक लक्षण क्या है? जल्दी बताओ। हम्म, क्या हो जाएगा राइट आंसर इसका? वजन का ना बढ़ना। क्या हो जाएगा? वजन का ना बढ़ना। वजन नहीं बढ़ रही है तो क्या है उसमें कुपोषण हो सकता है। चिड़चिड़ापन क्या, वजन का नहीं बढ़ना है ना, उसके बाद ही तो बच्चा चिड़चिड़ा होगा। पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा निम्न में से किसे दी जाती है? पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा निम्न में से किसे दी जाती है? बच्चों को, बुजुर्ग महिलाओं को, किशोर बालिकाओं को या 15 से 45 वर्ष की महिलाओं को। पोषण और स्वास्थ्य शिक्षा किसे दी जाती है? चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 15 से 45 वर्ष की जो महिलाएं होती है उनको। बच्चा क्या समझेगा इस चीज को, है ना। हम्म, चलिए राइट आंसर क्या हो जाएगा? 15 से 45 वर्ष तक की महिलाओं को हमें क्या देना चाहिए? उन्हें हमें देना चाहिए स्वास्थ्य और पोषण की शिक्षा। बच्चों को संपूरक आहार कब से देना प्रारंभ करना चाहिए? संपूरक आहार कब से देना प्रारंभ करना चाहिए? अभी इसका राइट आंसर लगाया था ना, कितना? 6 माह के बाद। राइट आंसर क्या हो जाएगा? 6 माह के बाद, है ना। तो 6 माह के बाद बच्चों को हमें संपूरक आहार देना चाहिए। ठीक है, एक तो कमेंट बहुत फास्ट फास्ट निकल जाते हैं, इतना बड़ा कमेंट रहता है मैं पढ़ ही नहीं पाती हूँ। चलो, खीस क्या है बताओ? खीस बच्चों को पिलाया जाना चाहिए, फेंक देना चाहिए, पचाना मुश्किल होता है, प्रतिरक्षा प्रदान करता है। खीस के बारे में कोई एक शब्द चुनिए।
राइट आंसर क्या हो जाएगा? मैंने आपको कल भी तो बताया था इसके बारे में, कल हमने डिस्कस की थी ना कि क्या करता है, प्रतिरक्षा प्रदान करता है। कौन सी एंटीबॉडी होती है? आईजीए एंटीबॉडी होती है, बच्चे को इन्फेक्शन से बचाती है, है ना। और दूध के द्वारा, दूध के द्वारा, दूध के द्वारा ट्रांसफर होने वाली आपकी जो वो है एंटीबॉडी, वो आईजीए एंटीबॉडी है, माता के दूध से बच्चे के अंदर आती है। और खीस क्या होता है? तो खीस का ही दूसरा नाम है आपका कोलोस्ट्रम। क्या हो जाएगा? कोलोस्ट्रम। क्या हो जाएगा? कोलोस्ट्रम हो जाएगा, ठीक है। हाँ चलिए नेक्स्ट पर चलते हैं। जन्म के समय बच्चे का वजन कितना होना चाहिए? अच्छा फेंक देना चाहिए, चिंटी बोल रही फेंक देना चाहिए। किशोरावस्था के बाद वजन वजन कम होने या बढ़ने के कारण यह है कि किशोरावस्था के बाद अगर गर्ल्स की हम बात करें तो उनके अंदर पीरियड शुरू हो जाते हैं, आयरन की कमी पूरी नहीं कर पाती है तो कहाँ से वजन बढ़ेगा, है ना। पीरियड्स प्रॉब्लम जो चलती है उनकी आयरन की कमी उनको देखने को मिलती है, ठीक है। और उसके अलावा उनकी डाइट फॉलो ना करना, है ना, इस कारण से वजन नहीं बढ़ता। चलिए क्या हो जाएगा? ग्राम में पूछ लिया भैया, ग्राम में सी, ठीक है, कितना होना चाहिए? तो ध्यान रखना एवरेज की अगर यदि मैं बात करूं तो कितना होना चाहिए आपका? बी इसका राइट आंसर सही होगा। क्या हो जाएगा? बी इसका राइट आंसर सही होगा, ठीक है। 2.5 से लेकर इससे कम अगर है, है ना, इससे अगर कम हो जाए तो वो तो कुपोषित में चला जाएगा, कुपोषित में चला जाएगा। जो बिल्कुल हेल्दी बच्चा है उसका वजन होता है 3.5 लगभग, 3 के आसपास लगभग, तो ठीक है। चलिए हाँ, आज का प्रश्न नोट डाउन करेंगे आप लोग। आज का प्रश्न क्या है? सबसे ज्यादा ऊष्मा संवेदी टीका कौन सा है? सबसे ज्यादा ऊष्मा संवेदी टीके का मतलब है कि ऐसा टीका जो गर्म करने पर या गर्मी के कारण नष्ट हो सकता है तुरंत, थोड़ी सी भी गर्मी सहन नहीं होती उस टीकों की, ठीक है, वो कौन सी है। उसके अलावा कल शनिवार है और कल की यदि मैं बात करूं तो आप लोगों के लिए बहुत अच्छी एक मैं वीडियो बनाने वाली हूँ। कल 4 बजे आप लोगों को मैं ये बताऊंगी कि जो बोतल लगती है ना, बोतल, ठीक है, तो बोतल में कौन सी बोतल में क्या होता है और कौन सी बोतल कब लगाई जाती है। उसके अलावा हल कल हम लोग इंजेक्शन के बारे में देखेंगे कि इंजेक्शन कितने प्रकार के होते हैं, और कल हम देखेंगे टीके के बारे में, है ना। तो हम लोग कल ये पढ़ने वाले हैं। कल की क्लास मिस मत करना, कल बहुत अच्छा टॉपिक है। आप लोग हॉस्पिटल जाते हो, कम से कम बॉटल देख के आपको ये तो जानकारी होगी कि ये बॉटल जो लगाने वाले हैं इसमें क्या क्या हो सकता है, किस कंडीशन में कौन सी बॉटल लगाई जाती है। तो ये नॉर्मल जानकारी, कौन सी सीरीज, कौन सी नीडल यूज करते हैं, ये सब मैं कल आपको बताऊंगी, ठीक है। चलिए, ये आपको आंसर लगाना है। और देखो, हाँ, उन लोगों के नाम सुन लीजिए जिन्होंने कल क्या है, कल आंसर लगाए थे। देखो यहाँ पर देखो, सचिन शुक्ला, सचिन शुक्ला ने सही आंसर दिया है, प्रियंका सोलंकी, बलिराम अहिरवार। कुछ स्टूडेंट वाकई में ऐसे हैं तारीफ के लायक हैं। क्यों है बताएं? क्योंकि इस स्लाइड पे जब से मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ उन बच्चों के नाम चेंज नहीं हुए हैं। टाइप करने के दौरान उन बच्चों के नाम हम हटाते ही नहीं है। और मुझे इतना कॉन्फिडेंस होता है कि जैसे ही मैं नाम बोलती हूँ तो भैया स्लाइड पे तो ऑलरेडी होगा, क्योंकि वो लोग रेगुलर आंसर लगाते हैं, बने रहते हैं। तो इसमें कुछ नाम है जो रिटर्न से वापस से मतलब ऐड करने पड़ते हैं, वरना बहुत सारे बच्चों के नाम तो इसमें लिखे ही रहते हैं। जैसे बलिराम और पूनम सिंह हो गया, ये चिंटी ने भी आंसर दिए थे बहुत बार, ठीक है। जैसे कि कोमल, कोमेशी, तो बहुत सारे नाम है, है ना। एक सचिन ने आज आंसर दिया है बहुत दिनों बाद। आ, बनी, एक बार आप विजिट कर लीजिए उस पर, satyadhi sharma classes के ऐप पर अभी डिस्काउंट में है, तो मैं आपको एग्जैक्ट प्राइस नहीं बता सकती, डिस्काउंट में प्राइस कितना है वो एक बार आप देख लीजिए, डिस्काउंट लगकर है, है ना। चलो और देखो भैया, हाँ, मेलोडी ऑफ ग्रेस, मानो मानी, हेमा, ठीक है, ये सुधीर सोलंकी, रितु बघेल, ठीक है, बहुत सारे नाम है ऐसे जिनको हम कन्वर्ट ही नहीं करते हैं, रोज आंसर लगाते हैं। महिमा राजपूत, घनश्याम लोधी, घनश्याम लोधी देखो, और परमिला सिंह, कौमेशी गौतम, लक्ष्मी राजपूत, ठीक है, ये बाबूलाल प्रजापत, जीना बघेल, शीतल पवार, काजल सेन, ठीक है, उसके बाद खुशी प्रजापत, दीपेंद्र पाल और सुनीता सिंह और पवन, ये उन सभी बच्चों के नाम है जो लोग ऑफलाइन कमेंट पे आंसर लगाते हैं, और इसमें कुछ बच्चों के नाम रेगुलर आते हैं, ठीक है। अब तो वो स्लाइड को भी आदत हो गई है, नाम का पहला अक्षर लिखता है और पूरा नाम आ जाता है। चलिए, सुपरवाइजर के बारे में आप एक बार दिए गए नंबर पर संपर्क करें। एक बार नंबर आपको याद है क्या? नंबर बोल देना। हाँ, ये लो भैया, ये नंबर लिख लो, इस पे कॉल करके पूरी जानकारी मिल जाएगी। बोलना ट्रिपल सेवन, हम्म, ट्रिपल सेवन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। चलो हाँ, इस नंबर पे क्या, हाँ सॉरी टू, ठीक है, इस नंबर पे क्या कर लेना भैया, कॉल कर लेना। इसमें आपको कोई जानकारी चाहिए हो तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, है ना। कोर्स के बारे में, ऑफलाइन बैच, ऑनलाइन बैच, कौन सा नया शुरू हुआ है, पूरी जानकारी आपको मिल जाएगी। तो यहाँ से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ये नंबर आपको ऑफिस का नंबर है, मतलब जो आपका कॉलिंग डिपार्टमेंट है वहां पर उठा के बात हो जाएगी। हम्म? हाँ आप ठीक है, तो आप जिसकी जो भी समस्या हो संबंधित, वो बढ़िया से ही इस पे कॉल करके पूछ लेना, है ना। चलिए फिर मिलते हैं कल हम चार बजे। ऐसे ही हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो। और देखिए पूरी क्लास के दौरान कभी-कभी ऐसा होता है आप लोग कुछ बोलते हो, मैं आपको समझाने के लिए कुछ शब्दों का प्रयोग करती हूँ, ठीक है, तो उसको माइंड बिल्कुल ना करें। एक समझाने के लिए, एक जनरली बात करने के लिए किसी चीज का उदाहरण लेना पड़ता है, तो हम वो उदाहरण लेते हैं, ठीक है। इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि वो वास्तविकता हो सकती है, है ना। तो कभी भी ऐसा माइंड ना करें। बस आप पूरी एक घंटे की क्लास में सिर्फ ये ध्यान रखें कि आपको क्या सीखने को मिला, क्या कंटेंट आपने लिया और क्या आपको नया आज समझ में आया, ठीक है। इसके अलावा सारी बातें जो हैं आप आपस में बात करते हैं वो, या आप जो भी फैकल्टीज जो भी पढ़ाता है उससे बात करते हैं वो, वो सब कुछ कमेंट बॉक्स में छोड़ के चले जाया करें, है ना, ठीक है, वो भी लाइव वाले में। चलिए तो फिर मिलते हैं हम कल नेक्स्ट क्लास में। ऐसे ही हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, पढ़ते रहो। जय हिंद, जय भारत।